नमस्कार दोस्तों, Career Point यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए Lucent के 1000 MCQ का निचोड़ लेकर आ गए। General_Science सामान्य विज्ञान का 1000 MCQ का निचोड़ लेकर आ गए हैं। दोस्तों फटाफट वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इस वीडियो का फायदा उठा सके और अपने एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सके। दोस्तों इसके अलावा हम आपको डेली लाइव क्लास प्रोवाइड कराएं, चार चार लाइव क्लास चल रही हैं, दो General_Science की, दो general awareness की। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करें, चाहे आप railway, NTPC, group D, SSC, banking, किसी भी प्रकार के आप तैयारी करें, चाहे फ्रेंड्स वो किसी भी प्रकार का एग्जाम हो, चाहे सीडीएस का हो, सीपीओ का हो, सभी के लिए आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो दोस्तों Career Point यूट्यूब चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करिए नोटिफिकेशन के लिए, ताकि डेली जो भी क्लासेस चल रही हैं उनको आप अटेंड कर सकें, नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचे और सबसे पहले आप लोग अपने एग्जाम की तैयारी करें। फटाफट वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, दस दोस्तों के साथ शेयर करिएगा ताकि वो भी यहाँ पर जुड़कर अपने एग्जाम की तैयारी कर सकें। फ्रेंड्स आपके एक एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है, हमारा मोरल हाई होता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिए और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए फ्रेंड्स पहले क्वेश्चन के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए आज का पहला क्वेश्चन एक हज़ार MCQ का निचोड़ है General_Science के Lucent के, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। आप लोग फटाफट शेयर कर दीजिए वीडियो को और लाइक जरूर करना। चलिए फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन देखिए, अस्थियों और पेशियों को आपस में जोड़ता है। तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा? टेंडन, ठीक है। अस्थियों और पेशों, पेशी जो होती है उनको आपस में कौन जोड़ता है? टेंडन जोड़ता है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? फटाफट कमेंट करिए राइट आंसर क्या होगा। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत ऐसे होते हैं जो दो बार विकसित होते हैं? देखिए इसका सही आंसर होगा बीस दांत, ठीक है। बीस दांत जो है मनुष्य के जीवन काल में दो बार विकसित होते हैं। ऑप्शन सी ट्वेंटी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो देखिए किस अंग में संपन्न होता है? जी बिल्कुल, देखिए छोटी आंत में, ठीक है। ऑप्शन सी आपका सही होगा, छोटी आंत में पाचन का अधिकांश हिस्सा जो है संपन्न होता है। और देखिए पाचन क्रिया जो है मुंह से प्रारंभ होती है। एग्जाम के अंदर पूछा जाता है कि पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है, तो वहाँ पे मुंह आपका सही आंसर होगा, ठीक है। मुंह से प्रारंभ होती है और छोटी आंत में जाकर पाचन क्रिया संपन्न हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां कमजोर क्यों हो जाती हैं? देखिए वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां जो होती हैं वो कमजोर क्यों होती हैं? क्योंकि देखिए कैल्शियम की कमी हो जाती है, ठीक है। कैल्शियम की कमी से वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा, कैल्शियम की कमी से। अगला क्वेश्चन है, अस्थियों में कौन सा लवण सर्वाधिक मात्रा में होता है? तो देखिए अस्थियों के अंदर कौन सा लवण जो है सर्वाधिक मात्रा में होता है? कैल्शियम फॉस्फेट होता है, ठीक है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा, कैल्शियम फॉस्फेट।
अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ प्रारंभ होती है? तो देखिए मनुष्य में पाचन क्रिया देखिए हमने बताया था कि मुंह से प्रारंभ होती है और छोटी आंत में संपन्न होती है। तो ऑप्शन सी आपका सही होगा, मुंह से प्रारंभ होती है पाचन क्रिया, ठीक है, और छोटी आंत में संपन्न होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है, आयोडोफॉर्म का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? फटाफट कमेंट करिए, आयोडोफॉर्म का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा पूर्तिरोधी के रूप में, ठीक है। आयोडोफॉर्म का प्रयोग पूर्तिरोधी के रूप में किया जाता है। ऑप्शन सी आपका सही होगा। देखिए फ्रेंड्स, हम आपको नॉन स्टॉप वीडियो प्रोवाइड करा रहे हैं और लाइव क्लास आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। फटाफट अपने बीस दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए और वीडियो को आप लोग जो है लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कार्बनिक यौगिकों में से किसको सर्वप्रथम प्रयोगशाला में तैयार किया गया? तो इसका सही आंसर होगा यूरिया, ठीक है। यूरिया को सबसे पहले जो है प्रयोगशाला के अंदर तैयार किया गया था। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार रिपीट हो रहा है। तो यूरिया एक ऐसा पदार्थ, कार्बनिक पदार्थ है जिसको प्रयोगशाला में सबसे पहले तैयार किया गया था। अगला क्वेश्चन है, पौधों की कोशिकाओं में ऑक्जेलिक अम्ल किस रूप में होता है? देखिए पौधे की जो कोशिकाएं होती हैं उनके अंदर ऑक्जेलिक अम्ल जो है किस रूप में होता है? तो इसका सही आंसर होगा देखिए कैल्शियम ऑक्जेलेट के रूप में, ठीक है। ऑक्जेलिक अम्ल जो है कैल्शियम ऑक्जेलेट के रूप में पौधों की कोशिकाओं में मौजूद होता है। ऑप्शन बी आपका सही होगा, कैल्शियम ऑक्जेलेट। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे कार्बामाइड के नाम से जाना जाता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। देखिए यूरिया को, ठीक है, यूरिया आपका सही आंसर होगा, यूरिया को कार्बामाइड के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? देखिए इसका सही आंसर होगा टार्ट्रिक अम्ल, ठीक है, अंगूर के अंदर टार्ट्रिक अम्ल पाया जाता है। ऑप्शन डी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? देखिए इमली के अंदर कौन सा अम्ल होता है? टार्ट्रिक अम्ल, ठीक है, टार्ट्रिक अम्ल आपका सही आंसर होगा, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, फॉर्मिक अम्ल किसके द्वारा उत्पादित किया जाता है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा, एग्जाम में काफी बार पूछा गया है, ग्रुप डी में पीछे एग्जाम में पूछा गया था। देखिए फॉर्मिक अम्ल किसके द्वारा उत्पादित होता है? तो इसका सही आंसर होगा लाल चींटी, ठीक है, लाल चींटी के द्वारा फॉर्मिक अम्ल उत्पादित होता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चलिए देखिए, चींटी या मधुमक्खी के काटने पर उसके डंक में निम्न द्रव्य पाया जाता है। तो देखिए चींटी या मधुमक्खी जो काटती है उसके डंक में कैसा द्रव्य होता है? तो इसका सही आंसर होगा फॉर्मिक अम्ल होता है, ठीक है, जो डंक होता है उसका, उसके अंदर फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, फॉर्मिक अम्ल। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में भोजन का रक्त द्वारा अवशोषण कहाँ सर्वाधिक होता है? देखिए मानव के शरीर में भोजन का रक्त द्वारा अवशोषण कहाँ होता है सबसे अधिक? तो इसका सही आंसर होगा छोटी आंत में। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, छोटी आंत। अगला क्वेश्चन है, प्रोटीन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है? देखिए प्रोटीन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है? सही आंसर होगा उधर से, ठीक है, उधर से स्टार्ट होता है पाचन, प्रोटीन का पाचन उधर से स्टार्ट होता है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा उधर। अगला क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? तो देखिए हीमोग्लोबिन जो है किसका महत्वपूर्ण घटक होता है? ध्यान देना है यहाँ पे सही आंसर होगा आरबीसी, रेड ब्लड सेल इसको बोलते हैं, ठीक है, लाल रक्त कणिकाएं होती हैं जो कि हीमोग्लोबिन का महत्वपूर्ण घटक होता है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा आरबीसी रेड ब्लड सेल। अगला क्वेश्चन है, किसके मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त नहीं जमता? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए किसकी वजह से शरीर के अंदर रक्त नहीं जमता है, तो इसका सही आंसर होगा हिपेरिन। ऑप्शन डी हिपेरिन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, गैमेक्सिन है एक, गैमेक्सिन क्या होता है? तो इसका सही आंसर होगा कीटाणुनाशक, ठीक है, गैमेक्सिन क्या होता है कि कीटाणुनाशक होता है। ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, फलों के रस को सुरक्षित रखने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? तो देखिए फलों के रस को सुरक्षित रखने के लिए किसका प्रयोग होता है? सोडियम बेंजोइट का, ठीक है, सोडियम बेंजोइट का प्रयोग किया जाता है कच्चे फल होते हैं उनको सुरक्षित रखने के लिए। ऑप्शन डी सही होगा, सोडियम बेंजोइट। अगला क्वेश्चन है, फोस्जिन निम्नलिखित में से किसका सामान्य नाम है? ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, तो इसका सही आंसर होगा कार्बोनिल क्लोराइड, ठीक है, फोस्जिन किसका नाम है? कार्बोनिल क्लोराइड का सामान्य नाम है फोस्जिन। ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक बहुलक नहीं है? देखिए प्राकृतिक बहुलक कौन सा नहीं है? सही आंसर होगा नायलॉन, ठीक है, बाकी सभी जो है ऊन, रेशम, चमड़ा, ये जो है प्राकृतिक बहुलक हैं, ठीक है, प्राकृतिक बहुलक हैं, लेकिन नायलॉन जो है इसको तैयार किया जाता है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, फूड प्रोसेसिंग हेतु प्रयुक्त होता है। देखिए फूड प्रोसेसिंग के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? बेंजोइक अम्ल का, ठीक है, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, फूड प्रोसेसिंग के लिए बेंजोइक अम्ल का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? देखिए रेड ब्लड सेल जो होती है उनका कब्रिस्तान किसको कहा जाता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में काफी बार पूछा गया है। तो इसका सही आंसर होगा प्लीहा, ठीक है, रेड ब्लड सेल जो होती है इनका कब्रिस्तान होता है प्लीहा। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलिए, मानव रुधिर का पीएच मान कितना होता है? तो इसका सही आंसर होगा seven point four, option D आपका सही हो जाएगा। जो मानव ब्लड होता है उसका पीएच मान होता है सेवन पॉइंट फोर। अगला क्वेश्चन है, सामान्य जीवन काल में मनुष्य का हृदय लगभग कितनी बार धड़कता है? तो देखिए सही आंसर होगा दो अरब बार, ठीक है, ऑप्शन बी आपका सही होगा दो अरब।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गति प्रेरक किससे संबंधित है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो देखिए गति प्रेरक किससे संबंधित है? सही आंसर होगा हृदय। ऑप्शन सी हृदय आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इंसुलिन है एक प्रकार का। इंसुलिन क्या होता है? देखिए क्या होता है, एक प्रकार का हार्मोन होता है। ऑप्शन बी हार्मोन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थायराइड ग्रंथि कहाँ स्थान कहाँ होता है? तो देखिए जो थायराइड ग्रंथि होती है इसका स्थान होता है गले में। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, गला राइट आंसर। चलिए आज का आखिरी क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है? तो देखिए बीटा कोशिका से, ठीक है, बीटा कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है। ऑप्शन डी सही होगा, बीटा कोशिका। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। I hope video अच्छी लगी होगी, क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे प्लीज वीडियो को लाइक करना। अगर अच्छी लगी, क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, कम से कम दस दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, ठीक है, ताकि वो भी यहाँ पर जुड़ जाए और अपने एग्जाम की तैयारी करें। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना आज की वीडियो आपको कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे, हमें कमेंट करके जरूर बताना, ताकि अगली वीडियो आपको और अच्छे से हम प्रोवाइड करा सकें, ठीक है। कमेंट करके जरूर बताना हमें, और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, ठीक है। तो हमें कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।